हेलो दोस्तों, हाल ही में नीरज चोपड़ा ने सत्तासी दशमलव अंठावन मीटर भाला फेंककर टोक्यो ओलंपिक 2020 में गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रचा है। दोस्तों, नीरज अंजू बॉबी जॉर्ज के बाद किसी विश्व चैंपियनशिप स्तर पर एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक जीतने वाले वह दूसरे भारतीय हैं। दोस्तों, नीरज का जन्म 24 दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे को हरियाणा पानीपत के खंदरा नामक एक छोटे से गांव में हुआ था। उनके पिता एक छोटा सा किसान है जिनका नाम सतीश कुमार है और नीरज के माता का नाम सरोज देवी है। नीरज ने अपनी पढ़ाई चंडीगढ़ से ही पूरी की। नीरज ने 2016 में पोलैंड में हुए आईएएफ चैंपियनशिप में छियासी दशमलव अड़तालीस मीटर दूर भाला फेंककर गोल्ड जीता था। इसके बाद उन्हें आर्मी में जूनियर कमिश्नर ऑफिसर के तौर पर नियुक्ति मिली थी। उसके बाद उन्होंने 2017 में चंडीगढ़ से ही पूरी पचासी दशमलव तेईस मीटर थ्रो कर एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप गोल्ड जीता था।
अपनी पढ़ाई की।
फिर उसके बाद 2018 में इंडोनेशिया के जकार्ता में हुए एशियन गेम अट्ठासी पॉइंट जीरो छः मीटर भाला फेंक कर गोल्ड मेडल जीता था। नीरज ने पिछले साल ही साउथ अफ्रीका में आयोजित हुए सेंट्रल नॉर्थ एथलेटिक्स चैंपियनशिप के जरिए ओलंपिक का टिकट हासिल किया था।